Hello friends, welcome to the UPSC analyser. तो आज हम थर्टी ft October का Indian Express डिस्कस करेंगे। तो आज यहाँ पर आपको दो क्वेश्चंस के आंसर देने हैं। पहला ये, उमंगोट रिवर जो है वो कहाँ पर लोकेटेड है? तो Umngot river considered as India's clearest river is located in Uttarakhand, Ladakh, Tripura, Meghalaya. इसके अलावा तीन आइलैंड्स हैं, आपको वेस्ट टू ईस्ट अरेंज करने हैं। तो arrange the following islands from west to east: Sumatra island, Sulawesi island, Java island. तो कुछ टाइम पहले मैंने न्यूज़ में आपको सुलावेसी आइलैंड पढ़ाया भी था, तो आपको इनकी लोकेशन बतानी, वेस्ट टू ईस्ट अरेंज करना है। तो 1 2 3, 2 3 1, 1 3 2, 3 2 1। तो इसके आंसर्स आप मुझे देना कमेंट सेक्शन में। अब हम आगे न्यूज़पेपर एनालिसिस डिस्कस करते हैं। इस न्यूज़ में सिर्फ सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम्स मुझे आपको बतानी थी। तो जो सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम्स होती हैं वो यूनियन गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट दोनों के द्वारा फंड की जाती हैं, और इसका इम्प्लीमेंटेशन जो भी सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम्स होती है उसका इम्प्लीमेंटेशन स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा देखा जाता है। अब एक्सपेंडिचर मैकेनिज्म कुछ भी हो सकता है, सेंटर 60, स्टेट 40, इसके अलावा 90 10, तो उसका कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है, तो वो कुछ भी हो सकता है। लेकिन इसमें दोनों के द्वारा यहाँ पर एक्सपेंडिचर शेयर किया जाता है by the central government as well as by the state government. अब मनरेगा की डिमांड अभी भी बहुत ज़्यादा है, तो मनरेगा के बारे में देख लेते हैं। तो मनरेगा आई थी 2005 के एक्ट से। तो the Mahatma Gandhi national rural employment guarantee act, also known as Mahatma Gandhi national rural employment guarantee scheme, ये इंडियन लेजिस्लेशन के द्वारा आई थी, 2005 में इसका एक्ट बना था। तो बेसिकली लीगल गारंटी देता है 100 दिनों की काम की। अगर कोई यहाँ पर एडल्ट जो है वो रूरल एरिया में अनस्किल्ड वर्क की डिमांड करता है तो उसे एक साल में लगभग 100 दिनों का काम तो मिलेगा ही मिलेगा। इस स्कीम का इम्प्लीमेंटेशन देखता है ministry of rural development in association with the state government. इसके अलावा जो वन थर्ड वर्क फोर्स है वो वुमेन के लिए रिजर्व कर रखी है, तो रफली one third of the stipulated work force must be women. इसके अलावा जो काम मिलेगा वहाँ पर अडल्ट को तो लगभग 5 किलोमीटर के एरिया में मिल जाना चाहिए। अगर 5 किलोमीटर से दूर उसे काम मिल रहा है तो उसे एक्स्ट्रा वेजेस दिए जाएँगे। इसके अलावा अगर उसको उसने काम की डिमांड की तो बेसिकली डिमांड ड्रिवन स्कीम होती है। अगर यहाँ पर किसी एडल्ट ने काम की डिमांड की लेकिन उसे काम नहीं मिल पाया तो 15 दिनों के अंदर अगर उसे काम नहीं मिल पाया तो बेसिकली उसे अनएम्प्लॉयमेंट अलाउंस दिया जाएगा, बेरोजगारी भत्ता दिया जाएगा। तो within 15 days of submitting the application और from the day the work is demanded wage employment will be provided to the applicant. Right to get unemployment allowance तो मैंने बता दिया, 15 दिनों के अंदर काम नहीं मिलता है तो उसे बेरोजगारी भत्ता दिया जाएगा। सोशल ऑडिट मनरेगा की मैंडेटरी हो चुकी है। सोशल ऑडिट मैंडेटरी उसकी वजह से अकाउंटेबिलिटी और ट्रांसपेरेंसी मेंटेन रहती है। यहाँ पर ग्राम सभा होती है, प्रिंसिपल फोरम, यहाँ पर जहाँ पर जो वर्कर्स हैं वो अपनी आवाज़ उठा सकते हैं अगर उनको वेजेस नहीं मिल रहे हैं, तो यहाँ पर ये सारा काम देखती है ग्राम सभा। तो आई होप आपको समझ आ गया मनरेगा। तो मनरेगा 2005 के एक्ट से बनी थी। इसके अलावा सोशल ऑडिट मैंडेटरी कर दिया गया है, one third work force women होनी चाहिए, और यहाँ पर 15 दिनों के अंदर काम नहीं मिलता तो अनएम्प्लॉयमेंट अलाउंस दिया जाएगा। तो ये सारे आपको फैक्ट्स पता होने चाहिए। ऑफकोर्स आपने स्टैटिक पोर्शन में पढ़ भी रखे होंगे। तो यहाँ पर जो नेक्स्ट न्यूज़ ये है, कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज 26 जो कि स्कॉटलैंड में हो रहा है, स्कॉटलैंड यूके में है।
तो सबमिट हो रही है। इससे पहले आईपीसीसी के सिक्स्थ असेसमेंट रिपोर्ट का फर्स्ट पार्ट आया था, जिसमें ये बोला गया था जो 1.5 डिग्री का यहाँ पर पेरिस एग्रीमेंट में इन्होंने टारगेट रखा है कि 1.5 डिग्री तक हम कोशिश करेंगे कि टेम्परेचर को हम 1.5 डिग्री तक रख सकें। तो अगर ऐसे ही चलता रहा तो अगले दो डेकेड में ही, मतलब आज से 20 साल के बाद ही जो अर्थ है वो 1.5 डिग्री तक वार्म हो चुकी होगी। तो यहाँ पर बहुत प्रेशर इन कंट्रीज़ के ऊपर कि ये लोग क्लाइमेट चेंज को लेकर क्या करने वाले हैं। तो ग्लासगो में मीटिंग हो रही है इस बार। क्योटो प्रोटोकॉल जो था, क्योटो प्रोटोकॉल हट गया था, फिर पेरिस एग्रीमेंट आ गया था, क्योंकि क्योटो प्रोटोकॉल में डेवलप्ड कंट्रीज़ को ये लग रहा था कि ज़्यादा ज़्यादा प्रेशर उनके ऊपर ही डाल दिया है क्लाइमेट चेंज से लेकर डील करने के लिए। दूसरी बात ये, जो पेरिस एग्रीमेंट को लेकर कुछ टेक्निकल रूल्स है वो अभी फाइनलाइज किए जाएंगे। और हमने क्लाइमेट चेंज से इवेंट्स जो हुए बहुत ज़्यादा इस बार ड्रास्टिक इवेंट्स हुए जो कि हमने पिछले साल देखे। For example floods, forest fires, heat waves, many of these in the developed world. तो डेवलप्ड वर्ल्ड में अभी हमने देखा जर्मनी में कैसे बहुत ज़्यादा फ्लड्स आ गई थी। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि ड्रास्टिक इवेंट्स क्लाइमेट चेंज की वजह से हो रहे हैं, लेकिन उसके बाद भी जो कंट्रीज़ हैं वो एक्शन लेने के लिए तैयार नहीं है। तो सिर्फ अगले 20 साल के बाद ही 1.5 डिग्री टेम्परेचर हो जाएगा, ये आईपीसीसी की रिपोर्ट में पता चला था। तो also the Glasgow COP comes months after the latest IPCC report warning that the world may be barely two decades away from becoming more than 1.5 degree Celsius hotter. अब बाकी काफ़ी कंट्रीज़ ने अपने नेट जीरो का टारगेट भी दे दिया। नेट जीरो का मतलब ये होता है कि जितना कंट्री एमिट करेगा उतना ही कंट्री एब्जॉर्व कर लेगा। तो net zero is a state wherein a country's emissions are completely offset by absorption of carbon dioxide. अभी कैसे एब्जॉर्व करेंगे, तो या तो फॉरेस्ट के द्वारा एब्जॉर्व हो सकता है या तो किसी टेक्नोलॉजी के द्वारा यहाँ पर कार्बन कैप्चर करने की कोशिश की जाएगी। तो net zero is a state wherein a country's emissions are completely offset by absorption of carbon dioxide like like through forest sinks, या तो फिर फिजिकल रिमूवल किया जाएगा कार्बन डाइऑक्साइड का फ्यूचरिस्टिक टेक्नोलॉजीज के द्वारा। तो लगभग सत्तर कंट्रीज ने अपना नेट जीरो टारगेट दे दिया, लेकिन इंडिया ने अपना नेट जीरो टारगेट नहीं दिया है। तो इंडिया बेसिकली ये कह रहा है कि आप क्या कर रहे हो, आप अपना गोल शिफ्ट कर दे रहे हो कि लॉन्ग टर्म गोल शिफ्ट कर दिया कि हम 2050 में अपना नेट जीरो अचीव कर लेंगे, उससे पहले तो हम कुछ करने वाले नहीं है। तो इंडिया उस फिलोसफी पे बिलीव नहीं करता है। तो इंडिया कह रहा है नेट जीरो टारगेट देना तो ऐसा है कि आप क्लाइमेट एक्शन के ऊपर एक्शन लेने से क्या करो, उसको डीले करो कि हम क्लाइमेट पे बाद में एक्शन लेंगे, हमने तो अपना टारगेट दे दिया। Similarly several countries have also made upward revision, तो सबने अपने रिविजन किए जो भी एनडीसीज टारगेट दिए थे, नेशनल डिटरमाइंड कॉन्ट्रीब्यूशन दिया था। चाइना ने एनडीसीज के नाम पे, जो चाइना ने अपने अपडेट किया एनडीसीज, उसके नाम पर सिर्फ अपने प्रीवियस टारगेट को ही रीट्रेट कर दिया है, इसके अलावा चाइना ने कुछ नहीं किया है। जो डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं, कोपेनहेगन समिट में डेवलप्ड कंट्रीज़ ने ये बोला था कि वो डेवलपिंग कंट्रीज़ को हंड्रेड बिलियन डॉलर्स प्रोवाइड करेंगे, हंड्रेड बिलियन डॉलर्स प्रोवाइड करेंगे, बेसिकली फाइनेंस प्रोवाइड करेंगे ताकि हमारे पास भी टेक्नोलॉजी आ सके और हम भी क्लाइमेट चेंज से लड़ सकें। लेकिन इन्होंने इस गोल को शिफ्ट कर दिया, इन्होंने बोला अब हम 2020 से नहीं प्रोवाइड करेंगे, अब हम 2023 से प्रोवाइड करेंगे। तो बेसिकली उन्होंने गोल पोस्ट यहीं पर शिफ्ट कर दिया। तो 2020 को उन्होंने 2023 कर दिया गया है। ग्लासगो में कार्बन मार्केट और एमिशन ट्रेडिंग से लेकर भी बातचीत हो सकती है, उन, उनसे रिलेटेड रूल्स बनवाए जा सकते हैं। बाकी हम आगे चलते हैं, बाकी कुछ खास ये लोग कर नहीं रहे हैं।
आज यहाँ पर नेशनल यूनिटी डे है तो आपको पता होना चाहिए तो we salute the man who integrated India into one nation. तो यहाँ पर इंडिया के first home minister iron man of India तो सरदार वल्लभ भाई पटेल। तो आज नेशनल यूनिटी डे है thirty first October twenty twenty one. आगे चलते हैं। अब जी ट्वेंटी समिट में इंडिया ने ये बोला है कि हम अगले साल के एंड तक पाँच बिलियन और वैक्सीन डोजेस प्रोड्यूस कर देंगे और इसकी वजह से जो लो लीस्ट डेवलप्ड कंट्रीज़ है जिन्होंने अभी तक वैक्सीन नहीं बना पाए अपनी और उनको वैक्सीन मिल भी नहीं पा रही, तो बेसिकली हम उन कंट्रीज़ में वैक्सीन एक्सपोर्ट करेंगे। और इंडिया ने ये बात भी बोली जो डब्ल्यू एच ओ वो जल्द से जल्द यहाँ पर कोवैक्सीन को इमरजेंसी अप्रूवल दे दे। तो convey that the early emergency approval to Covaxin by W H O will facilitate India's efforts to help other countries. तो हम यहाँ पर वैक्सीन इनइक्विटी की प्रॉब्लम को सॉल्व करना चाहते हैं, क्योंकि अगर देखा जाए तो लीस्ट डेवलप्ड कंट्रीज़ में सिर्फ तीन परसेंट लोगों को यहाँ पर वैक्सीन लगी है एज़ कंपेयर टू अगर आप डेवलपिंग और डेवलप्ड वर्ल्ड को देखो तो वहाँ पर लगभग सत्तर परसेंट लोगों को फर्स्ट शॉट लग चुका है। बाकी इंडिया ने वन अर्थ वन हेल्थ की बात की है कि हम वन अर्थ वन हेल्थ के प्रिंसिपल पे बिलीव करते हैं, जिसकी वजह से हम चाहते हैं जो वैक्सीन है वो लीस्ट डेवलप्ड कंट्रीज़ तक भी पहुँचे, अफ्रीका के कंट्रीज़ तक भी पहुँचे, इसकी वजह से हम यहाँ पर इस बारे में बातचीत कर रहे हैं। बाकी इंडिया अपनी इंडिजिनस वैक्सीन के फास्टर अप्रूवल चाहता है, जो कोवैक्सीन है उसका डब्ल्यू एच ओ जल्द से जल्द अप्रूव कर दे। और इसके अलावा इंडिया ने मिनिमम कॉर्पोरेट टैक्स की भी बात की है, जो कि पंद्रह परसेंट चल रहा था कि पंद्रह परसेंट यहाँ पर एम एन सीज़ को टैक्स देना ही पड़ेगा, क्योंकि बेसिकली एम एन सीज़ क्या करते हैं वो अपना टैक्स लो टैक्स जुरिस्डिक्शन में शिफ्ट कर देते हैं ताकि उनको कम टैक्स देने की ज़रूरत पड़े। उसकी वजह से इंडिया ने इक्वलाइजेशन लेवी भी लगाया था, लेकिन अब ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी क्योंकि अब एक मिनिमम कॉर्पोरेट टैक्स का यहाँ पर स्ट्रक्चर आ जाएगा। अब यहाँ पर गवर्नमेंट ने सजेस्ट किया है कि for example global hunger index आया था तो उसमें इंडिया की रैंकिंग बहुत ख़राब थी, वन ज़ीरो वन रैंकिंग थी। तो अब गवर्नमेंट ने ये सजेस्ट किया कि जो वीट और राइस हम देते हैं मिड डे मील में, तो वो हटा के हम बच्चों को मिलेट्स प्रोवाइड करें ताकि ये जो एनीमिया की प्रॉब्लम है, मैल न्यूट्रिशन की प्रॉब्लम है, वो सॉल्व हो सके। तो flagging critical levels of malnutrition and anaemia among children, तो बेसिकली लोग यहाँ पर बच्चों की भूख तो दूर हो जा रही है, लेकिन हिडन हंगर जो न्यूट्रिशनल रिक्वायरमेंट्स है वो पूरी नहीं हो पा रही है। तो जिसकी वजह से यहाँ पर यूनियन गवर्नमेंट ने अर्ज किया स्टेट्स को कि वो मिलेट्स इंट्रोड्यूस कर दे मिड डे मील स्कीम में। तो मिड डे मील स्कीम का नाम बदल के पीएम पोषण भी कर दिया गया था। तो यहाँ पर मिलेट्स और न्यूट्री सीरियल्स जिसमें ज्वार, बाजरा, रागी आता है, इसमें ज़्यादा मिनरल होता है, बी कॉम्प्लेक्स वाइटामिन ज़्यादा होते हैं as compare to rice and wheat. अगर नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे देखा जाए फोर्थ, तो उसमें लगभग थर्टी एट परसेंट बच्चे under five years of age वो स्टंटेड है और लगभग फिफ्टी नाइन परसेंट बच्चे हैं वो एनीमिक हैं। तो नीति आयोग ने एडवोकेट किया कि मिलेट्स को इंट्रोड्यूस कर देना चाहिए मिड डे मील्स में और राइस और वीट से हम थोड़ा पीछे हटें। इसके अलावा अगर हम मिलेट्स इंट्रोड्यूस करेंगे तो यहाँ पर मिलेट्स की रिक्वायरमेंट भी बढ़ेगी। तो जो फार्मर्स है राइस और वीट लगाते हैं, जो राइस है वो बहुत ज़्यादा वाटर गजलिंग क्रॉप होता है, उसकी वजह से अगर हम राइस एक्सपोर्ट भी करते हैं तो हमारा बहुत ज़्यादा वाटर एक्सपोर्ट होता है। तो अगर हम डाइवर्सिफिकेशन करेंगे ज्वार, बाजरा, रागी में, तो यहाँ पर जो हमारा पानी है वो भी बचेगा, तो ग्राउंड वाटर एक्सट्रैक्शन भी कम होगा। स्टडी ने फाउंड किया है कि अगर यहाँ पर कर्नाटका में कुछ बच्चों के ऊपर स्टडी की गई कि अगर उनको मिलेट्स प्रोवाइड किए जाएँ तो यहाँ पर अनीमिया और स्टंटेड और वेस्टिंग क्या इंप्रूव हो सकती है। तो स्टडी से ये पता चला जिन बच्चों के यहाँ पर मिलेट्स प्रोवाइड किए गए एज Compare to wheat and rice तो देखा गया कि उनका बॉडी मास इंडेक्स और स्टंटिंग में इंप्रूवमेंट देखा गया। तो इंडिया ने 2023 को डिक्लेयर करवाया है by the U N G A international year of millet. तो ये इंडिया के रेजोल्यूशन पे ही 2023 को international years of millet declare किया गया था। बाकी यहाँ पर मिड डे मील स्कीम का नाम बदल के प्रधानमंत्री पोषण शक्ति निर्माण कर दिया गया था। तो पीएम पोषण में सेंटर जो है वो कॉस्ट बेयर करता है फूड ग्रेन्स की और ट्रांसपोर्टेशन की। बाकी यहाँ पर जो मेन्यू वो स्टेट टू स्टेट डेफर हो सकता है। तो चिल्ड्रन को ज़्यादातर हर स्टेट में दिए जाते हैं राइस और वीट बेस्ड प्रिपरेशन। इसके अलावा प्राइम मिनिस्टर ने स्पीच में ये भी बोला था कि हम बच्चों को फोर्टिफाइड राइस प्रोवाइड कराएंगे, तो फोर्टिफाइड राइस में बेसिकली ज़्यादा विटामिन और मिनरल्स होंगे। तो अभी स्टेट्स को ये बोला गया कि ज़्यादा से ज़्यादा वो फोर्टिफाइड राइस को प्रोक्योर करें और बच्चों को मिड डे मील स्कीम में प्रोवाइड कराएं। आगे चलते हैं, यहाँ पर कोई भी इंपॉर्टेंट नहीं है, नेशनल यूनिटी डे के ऊपर ही है। यहाँ पर भी हम क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। संडे के न्यूज़पेपर में बेसिकली ज़्यादा कुछ इंपॉर्टेंट होता ही नहीं है। ये आर्टिकल हम डिस्कस नहीं करेंगे, इसमें मुझे कुछ नहीं लगा ऐसा कि जो आप कोट कर सकते हैं कहीं भी किसी भी आंसर में। अब यहाँ पर जो फर्स्ट एलजी थे लेफ्टिनेंट गवर्नर, तो वो थे मिस्टर जी सी मुर्मू। तो ये कश्मीर के, जम्मू कश्मीर के, तो ये सब आपको पता होना चाहिए। कि ये भी नहीं पता होना चाहिए। वैसे जे एंड के ऑर्गेनाइजेशन एक्ट के बाद यहाँ पर जम्मू और कश्मीर को यहाँ पर बाइफर्केट कर दिया गया। तो उसके बाद जो फर्स्ट एल जी थे mister G C Murmu held office for about nine months until August seven twenty twenty. उसके बाद जो करंट एल जी अभी मिस्टर मनोज सिन्हा, तो अभी जो एल जी है वो मिस्टर मनोज सिन्हा है। उससे पहले यहाँ पर जो थे वो थे मिस्टर जी सी मुर्मू। ये आर्टिकल भी हम डिस्कस नहीं करेंगे। इनसिक्योर नेशनल सिक्योरिटी हमने देख लिया कि पेगासस की कमेटी बना दी गई यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट के द्वारा, जिसको जस्टिस रविंद्रन हेड कर रहे हैं। अब यहाँ पर इस आर्टिकल में भी कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है, बस महाराजा हरि सिंह ने जब यहाँ पर एक्सीड कर दिया था जम्मू कश्मीर को इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन साइन करके, तो यहाँ पर डोगरा किंगडम को कश्मीर तब दिया गया था। तो 1846 में यहाँ पर डोगरा किंगडम को कश्मीर दिया गया था, जब यहाँ पर एक ट्रीटी साइन हुई थी बिटवीन the, जिसका नाम है ट्रीटी ऑफ अमृतसर, जो कि साइन की गई थी between Raja Gulab Singh of Jammu and the Britishers. तो यहाँ पर 1846 में ट्रीटी साइन की गई थी राजा गुलाब सिंह और ब्रिटिशर्स के चलते, जिसमें डोगरा किंगडम को कश्मीर दे दिया गया था। आगे चलते हैं। अब यहाँ पर जे सी पी ओ ए है, तो जे सी पी ओ ए को लेकर यहाँ पर वापस से ईरान और यू एस ए में बातचीत शुरू हो सकती है। तो जे सी पी ओ ए हम देख लेते हैं कि जे सी पी ओ ए क्या है। तो ईरान न्यूक्लियर डील, और इसको joint comprehensive plan of action के नाम से भी जाना जाता है। अब joint comprehensive plan of action तो बेसिकली नेगोशिएशंस हुए थे between P five plus one plus E U और ईरान के बीच में। तो पी फाइव बेसिकली जो परमानेंट फाइव मेंबर्स हैं, प्लस एक जर्मनी प्लस यूरोपियन यूनियन, तो China, France, Germany, Russia, United Kingdom, United States, European Union और ई यू। तो basically P five plus one plus European Union और ईरान के बीच में एक डील हुई थी। तो इस डील में तेहरान को ये बोला गया था कि आप अपने सेंट्रीफ्यूजेस को कट करोगे, ज़्यादा एनरिचमेंट नहीं करोगे यूरेनियम का और हैवी वाटर का एनरिचमेंट नहीं करोगे, तो जो भी न्यूक्लियर वेपन बनाने के लिए ज़रूरत चीज़ें वो सब आप नहीं करोगे। तो यूएस ने उसके बाद क्या किया, जब यहाँ पर डोनाल्ड ट्रंप आए तो उन्होंने इस डील से खुद को बाहर निकाल लिया। अब यहाँ से जब इस डील से खुद को बाहर निकालने के बाद उन्होंने ईरान के ऊपर सैंक्शन लगा दिए। अब ईरान के ऊपर सैंक्शन लगा दिए गए, यहाँ से उस डील से वो बाहर आ गए, तो ईरान ने भी अपना न्यूक्लियर एनरिचमेंट शुरू कर दिया।
अब बाकी जो ई थ्री कंट्रीज़ तो उन्होंने प्रॉमिस किया यहाँ पर ईरान को कि ठीक है, यहाँ पर यूएस ने खुद को बाहर निकाल लिया, लेकिन हम कोशिश करेंगे कि हम ट्रेड कर सकें किसी और मैकेनिज्म से, हम भले डॉलर का नहीं यूज़ करेंगे, लेकिन हम यहाँ पर इंस्टेक्स का यूज़ करेंगे। तो instrument in support of trade exchanges तो यहाँ पर ई थ्री कंट्रीज़ ने प्रॉमिस किया ईरान को कि हम अपने ट्रेड करते रहेंगे instrument in support of trade exchanges से इंस्टेक्स की हेल्प से। लेकिन ये जो सिस्टम था मेटेरियलाइज नहीं हो पाया, जिसकी वजह से जो ईरान है, ईरान ने यहाँ पर न्यूक्लियर एनरिचमेंट करना शुरू कर दिया। तो however by May twenty nineteen Iran strategic patience ran out as the anticipated economic relief from the E three EU failed to materialize. तो सैंक्शंस यहाँ पर ईरान को हर्ट करने लगे, इसके अलावा जो इसकी वजह से इकोनॉमिक लॉसेस बहुत ज़्यादा होने लगे ईरान को। तो यहाँ पर तेहरान जो है वो मैक्सिमम रेजिस्टेंस की स्ट्रैटेजी पर शिफ्ट हो गया। तो फिर उसके बाद क्या हुआ, यहाँ पर जर्मन वो जनरल कासिम सुलेमानी को मरवा दिया गया by the USA in the drone strike. तो उसके बाद यहाँ पर जो तेहरान का पूरा पेशेंस था वो पूरी तरीके से ख़त्म हो गया और इन्होंने न्यूक्लियर एनरिचमेंट करना शुरू कर दिया। अब सिग्निफिकेंस, अगर इनकी डील वापस से रिज्यूम हो जाती है तो इंडिया को क्या फ़ायदा होगा? तो इंडिया को ये फ़ायदा होगा कि अगर सैंक्शंस हट जाएंगे तो हम बेसिकली क्या कर सकते हैं, हम वापस से ऑयल इंपोर्ट कर सकते हैं फ्रॉम the Iran. तो काटसा लगा रखा है यहाँ पर, तो countering America's adversaries through sanctions act, जिसकी वजह से यहाँ पर ईरान से कोई भी ट्रेड नहीं कर सकता, तो हम भी ईरान से ट्रेड नहीं कर पा रहे थे, जिसकी वजह से हमें ऑयल हम उससे नहीं ले पा रहे थे। तो हम अब ईरान से ऑयल वापस ले सकते हैं अगर यहाँ पर ट्रेड डील रिज्यूम हो जाती है। इसके अलावा हम चाबहार पोर्ट में वापस अपना इंटरेस्ट रिवाइव कर सकते हैं, बंदर अब्बास पोर्ट में। तो यहाँ पर जो चाइनीज़ की प्रेजेंस है ग्वादर पोर्ट पाकिस्तान में, तो उसको हम यहाँ पर काउंटर कर सकते हैं चाबहार पोर्ट से। इसके अलावा नॉर्थ साउथ ट्रेड कॉरिडोर में भी जो ईरान से पास होता है उसमें भी हम बहुत तेज़ी से काम कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें अभी हम कर सकते हैं अगर J C P O resume हो जाता है। आगे हम चलते हैं, यहाँ पर इटालियन प्रीमियर मारियो द्रागी ने यही बोला, वैक्सीन इनिक्विटी की बात की है, जो वैक्सीन है वो ज़्यादातर डेवलप्ड कंट्रीज़ में चली गई हैं और जो डेवलपिंग कंट्रीज़ है, लीस्ट डेवलप्ड कंट्रीज़ है, उनको वैक्सीन नहीं प्रोवाइड हो पाई हैं। तो Draghi the host of the two day group of the group of twenty summit, तो यहाँ पर जी ट्वेंटी समिट को यहाँ पर होस्ट कर रहा है इटली। तो यहाँ पर उन्होंने ये बात बताई कि थ्री परसेंट जो पीपल हैं वर्ल्ड के पुअरेस्ट कंट्री में सिर्फ वही वैक्सीनेटेड है, लेकिन अगर डेवलप्ड कंट्रीज से कंपेयर करो तो डेवलप्ड कंट्रीज में लगभग सेवेंटी परसेंट लोग वैक्सीनेट हो चुके हैं। तो यहाँ पर बेसिकली यूरोपियन यूनियन लीडर्स को ये बोला गया कि आपको वैक्सीन डोनेट करने की ज़रूरत है to the low income countries. बाकी फ्रांस ने ये बोला है जी ट्वेंटी कंट्री को कि हम कोशिश करें कि हम हंड्रेड बिलियन डॉलर्स जो है वो अफ्रीका की इकॉनमी को सपोर्ट करने के लिए प्रोवाइड करें। जो जी ट्वेंटी नेशंस हैं get fifteen times more doses per capita than countries in sub Saharan Africa. तो यहाँ पर जी ट्वेंटी नेशंस को अगर कंपैरिजन किया जाए लीस्ट डेवलपिंग कंट्रीज से तो इनको बहुत ज़्यादा डोजेज मिली हैं। तो वैक्सीन इनइक्विटी बहुत ज़्यादा है। अब यहाँ पर जो जर्मन की चांसलर हैं एंजेला मर्कल, अब उसके नेक्स्ट सक्सेसर हो सकते हैं, तो वो ये हैं ओलेफ शॉल्ज। तो शॉल्स सोशल डेमोक्रेट, तो यहाँ पर दूसरी पार्टी सोशल डेमोक्रेट है, तो मर्कल की पार्टी कोई और है, यहाँ पर दूसरी पार्टी से ये जीते हैं। तो Scholz social democrat who beat the candidate from Merkel's Christian Democrats in Germany's election in September is expected to be sworn in as a chancellor in early December. तो अब ये नेक्स्ट चांसलर बनेंगे जर्मनी के। अब हम आगे चलते हैं।
इस पेज पर कोई भी इंपॉर्टेंट न्यूज़ नहीं है। अब यहाँ पर जो लोग हैं वो बेसिकली गोल्ड को कोलेट्रल रख के ज़्यादातर लोन ले रहे हैं, वो इसीलिए लोन ले रहे हैं क्योंकि उनको ज़रूरत होगी, हेल्थ ऐसे पैंडमिक आ गया तो with people pledging gold for immediate cash requirements to meet hospital expenses, तो हॉस्पिटल एक्सपेंसेस, हॉस्पिटल का बिल भरने के लिए उन्हें अपना गोल्ड यहाँ पर कोलेट्रल की तरह रखना पड़ रहा है। तो इसके अलावा हाउसिंग लोन्स और अफोर्डेबल हाउसिंग में ज़्यादातर देखा गया कि लोग हाउसिंग लोन्स, लोन्स बहुत ज़्यादा ले रहे हैं, वो इसी वजह से ले रहे हैं क्योंकि आरबीआई अकोमोडेटिव पॉलिसी इंस्टांस को लेकर चल रहा है कि इकॉनमी रिवाइव हो सके। तो ये बहुत अच्छी बात है कि लोग हाउसिंग लोन्स ले रहे हैं। अब यहाँ पर एनर्जी कंजर्वेशन एक्ट में कुछ अमेंडमेंट्स किए जाएंगे। तो एनर्जी कंजर्वेशन एक्ट में ये अमेंडमेंट्स किए जाएंगे कि यहाँ पर इंडस्ट्रियल यूनिट्स को ये बोला जाएगा कि आपको पर्टिकुलर अमाउंट ऑफ एनर्जी वहीं से लेनी है जहाँ से रिन्यूएबल एनर्जी जनरेट हो रहा हो। तो to specify minimum share of renewable energy in overall consumption by industrial units. इसके अलावा इनको बोला जाएगा कि आपको कार्बन एमिशन कम से कम करना है। अगर आप कार्बन एमिशन कम से कम करोगे तो यहाँ पर आपको कार्बन सेविंग सर्टिफिकेट्स दिए जाएंगे जिनको आप ट्रेड कर सकते हो। तो the amendments are also set to incentivise the use of clean energy. तो यहाँ पर क्लीन एनर्जी का यूज़ करवाना चाह रहे हैं जिसकी वजह से यहाँ पर इनको कार्बन सेविंग सर्टिफिकेट दिए जाएंगे अगर ये लोग क्लीन टेक्नोलॉजी का यूज़ करेंगे। अब इससे एक कार्बन मार्केट इंडिया में जनरेट होगा। तो इंडिया में कार्बन मार्केट है लेकिन उस लेवल पर नहीं। For example India does however have an energy saving certificate. तो इंडिया में energy saving certificate trading market है। बेसिकली कार्बन एमिशंस जो भी कम करती है कंपनी और जो भी ज़्यादा करती है, तो जो कम करती है बेसिकली उसको यहाँ पर कार्बन क्रेडिट्स मिल जाते हैं, एक कार्बन सर्टिफिकेट मिल जाता है जो कि वो ट्रेड कर सकती है। तो in which designated consumers that over achieve their targets of reducing power consumption are allowed to sell energy certificate. तो यहाँ पर कोई अगर ओवर अचीव कर लेता है तो बेसिकली वो जो भी उसके पास कार्बन सर्टिफिकेट है वो ट्रेड कर सकता है in the lieu of money. और इंडिया ने नेशनली डिटरमाइंड कॉन्ट्रीब्यूशंस में ये बात भी की है कि हम चाहते हैं जो हमारा एमिशन इंटेंसिटी है वो लगभग तैंतीस से पैंतीस परसेंट तक कम हो जाए दो हज़ार तीस में अगर हम दो हज़ार पाँच के लेवल से कंपेयर करें। इसके अलावा जो हमारी सेवेंटी परसेंट जो हमारी एनर्जी है वो थर्मल एनर्जी होती है, बेसिकली फॉसल फ्यूल से जनरेट होती है। तो हम ये कोशिश करेंगे कि जो चालीस परसेंट जो हमारी एनर्जी है वो non fossil fuel based energy हो। हम दो हज़ार तीस तक कोशिश करेंगे कि हमारी चालीस percent energy non fossil fuel based हो। आगे चलते हैं। यहाँ पर कंट्रीज़ ने यही बोला है कि O E C D G twenty ने इंक्लूसिव फ्रेमवर्क एक बार साइन किया था base erosion and profit shifting का, तो उसके बारे में रूल्स बनाएंगे कि यहाँ पर एक मिनिमम कॉर्पोरेट टैक्स हो जाए कि पंद्रह परसेंट मिनिमम कॉर्पोरेट टैक्स हो जाए। तो यहाँ पर जो कंपनीज एम एन सीज अपना टैक्स लो लेवल जूरिस्डिक्शन में शिफ्ट करती है वो ना कर पाएँ। तो major corporation facing a minimum fifteen percent tax wherever they operate from twenty twenty three. तो ये जो मैकेनिज्म है दो हज़ार तेईस से बेसिकली काम में आ सकता है। आगे चलते हैं। यहाँ पर जी ट्वेंटी कंट्रीज़ को वर्ल्ड बैंक प्रेसिडेंट ने ये बोला है, या जो बेसिकली लीस्ट डेवलप्ड कंट्रीज़ है जिन्होंने इतना सारा यहाँ पर डेट ले रखा है, तो कोविड नाइन्टीन के चलते उनकी इकॉनमी बंद रही जिसकी वजह से वो डेट है वो नहीं चुका पा रही हैं। तो यहाँ पर group of twenty rich nations to speed up work on debt restructuring, तो उनके डेट को रीस्ट्रक्चर किया जाए। इसके अलावा डेट पेमेंट्स के ऊपर थोड़ा फ्रीज कर दिया जाए जिसकी वजह से उनको थोड़ी राहत मिल जाए, क्योंकि उनके पास अभी इतना पैसा नहीं है कि वो चुका पाएँ।
बाकी ये है कि सेबी के चेयरमैन जो हैं, वो उनका टेन्योर ख़त्म हो रहा है। तो जो Ajay Tyagi Securities and Exchange Board of India के यहाँ पर चेयरमैन, उनका टेन्योर ख़त्म हो रहा है तो अब नेक्स्ट के लिए यहाँ पर अर्जी देनी होगी। अब इनविट तो इन इनविट के बारे में पढ़ लेते हैं तो इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट ट्रस्ट होता है इनविट इनविट म्यूचुअल फंड्स की तरह ही काम करते हैं। बेसिकली इसमें लोग अपने पैसे लगाते हैं, फिर उन पैसों को यहाँ पर इन्वेस्ट किया जाता है इंफ्रास्ट्रक्चर के किसी भी प्रोजेक्ट में। उसके बाद फिर जो भी पैसे आते हैं उसके बाद उनको डिविडेंड दिया जाता है। तो they are design to pool small sums of money from a number of investors to invest in assets. तो यहाँ पर एसेट्स में इन्वेस्ट किया जाता है और ज़्यादातर उन एसेट्स में इन्वेस्ट किया जाता है, इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स के एसेट में इन्वेस्ट किया जाता है। उसके बाद जब कैश फ्लो जनरेट होता है तो डिविडेंड दिए जाते हैं टू द इन्वेस्टर्स. अब इसको मैनेज कौन करता है इन्वेट्स को? तो इसको भी सेबी ही मैनेज करता है, लेकिन इंडिया का इन्वेट मार्केट अभी इतना मेच्योर नहीं हुआ है तो उसको टाइम लगेगा। तो इन्वेट्स बेसिकली आईपीओस की तरह ही काम करते हैं, स्टॉक में इसको एक यहाँ पर लिस्ट भी किया जा सकता है स्टॉक्स की तरह ही। आई होप आपको आज का न्यूज़पेपर समझ आए। If you like the video then please like share and subscribe. अगर आपको स्पीड थोड़ी ज़्यादा लगती है तो आप बेसिकली यहाँ पर सेटिंग्स में जाके कम कर सकते हैं। तो thank you and have a nice day.